इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको गूगल पे में bank account add करते समय में कुछ इस तरह मैसेज देखने को मिल रहा है, यानी कि आपका गूगल पे में bank account add नहीं हो रहा है, तो आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं इस वीडियो में गूगल पे में bank account add करके लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, गूगल पे में bank account add करते समय में आपको ये प्रॉब्लम कब और क्यों आपको देखने को मिल सकता है। देखिए, हो सकता है कि आप जो अपना गूगल पे में bank account आप ऐड कर रहे हैं उस बैंक का सर्वर डाउन होने के कारण ये मैसेज आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आपको इसी तरह बार बार मैसेज देखने को मिल रहा है तो आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, कुछ इस तरह आपको बार बार मैसेज देखने को मिल रहा होगा। हो सकता है कि आपको ये मैसेज किसी और प्रकार का देखने को मिल सकता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि आप जो अपना गूगल पे में आप bank account add कर रहे हैं उस नंबर पर एक्टिव प्लान के साथ साथ में कुछ मेन बैलेंस नहीं है, तभी आपको ये बार बार मैसेज देखने को मिल रहा होगा। आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपके नंबर पर एक्टिव प्लान के साथ साथ में मेन बैलेंस है या नहीं। और आपको एक नंबर देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। अगर आपका जियो का सिम कार्ड है तो यहाँ पर आप कुछ इस तरह डायल कर सकते हैं। अगर आपका बी एस एन एल का नंबर है तो आप कुछ इस नंबर को आप डायल कर सकते हैं। एयरटेल का नंबर है तो आप इस नंबर पर डायल कर सकते हैं। इसके अलावा और भी आपका यहाँ पर कोई नंबर है तो आप यहाँ से आप डायल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि आपके रजिस्टर नंबर पर एक्टिव प्लान के साथ साथ में कुछ मेन बैलेंस है या नहीं। इसके अलावा अगर आपके नंबर पर एक्टिव प्लान के साथ में कुछ मेन बैलेंस है तो इसके अलावा आप कैसे इसे सही कर सकते हैं मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपको सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर ओपन करना होगा। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहां पर आपको टाइप करना होगा गूगल पे। गूगल पे आप जैसे ही टाइप करके सर्च करेंगे तो गूगल पे ऐप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पर गूगल पे ऐप का अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो सबसे पहले तो आप अपना गूगल पे ऐप को आप अपडेट कर लेंगे। अपडेट हो जाने के बाद आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं। सिंपल आपको ऐप्स पर करना होगा क्लिक। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा जी पे। जी पे यहाँ पर आप जैसे ही आप टाइप करके आप सर्च करेंगे तो गूगल पे ऐप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टोरेज। आपको सिंपल स्टोरेज पर करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्लियर डाटा, क्लियर कैचेस। तो आप चाहें तो क्लियर कैचेस भी आप कर सकते हैं। जैसे कि हम क्लियर डाटा करते हैं, क्लियर डाटा पर करेंगे क्लिक, इसके बाद ओके पर करेंगे क्लिक। इसके बाद आपको बैक आना होगा और बैक आने के बाद यहाँ पर आपको फिर से गूगल पे ऐप को ओपन करना होगा। गूगल पे ऐप जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है जो आपके बैंक से लिंक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू। सिंपल आपको कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक।
इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपके रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हो जाएगा। इसके बाद इसके बाद आप गूगल पे ऐप के अंदर आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होते ही कुछ इस तरह इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ऊपर में एक प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपल आपको प्रोफाइल वाला आइकन पर करना होगा क्लिक। अब इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बैंक अकाउंट, तो यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपका जो भी बैंक है आप अपना बैंक यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हमारा एस बी आई है यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, तो यहाँ बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको सिंपल करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इन परमिशन को आपको अलाउ करना होगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कैमरा का, तो आप इसे अलाउ करेंगे। इसके बाद आपको बैक आना होगा। बैक आने के बाद इसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे भी आप अलाउ कर देंगे। इसके बाद आप बैक आएंगे, लोकेशन का भी यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे भी आप अलाउ कर देंगे। फिर बैक आएंगे। इसके बाद माइक्रोफोन का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पर अलाउ करना होगा। इसके बाद बैक आना होगा। इसके बाद फ़ोन और एसएमएस का यहाँ पर आपको अलाउ कर देना होगा। इसके बाद बैक आएंगे। इन सारे परमिशन को अलाउ करने के बाद आपको बैक आना होगा। बैक आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब इसके बाद आपको अपना बैंक यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद कंटिन्यू, आपको अपना मोबाइल नंबर सेलेक्ट करना होगा जो आपके बैंक से लिंक है। फॉर एग्जांपल हमारा सिम टू है तो हम सिम तो हम सिम टू पर करेंगे क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू, आपको सिंपल कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक। आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा, आपको वेट करना होगा आपका गूगल पे में बैंक अकाउंट ऐड ना हो जाए। एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूँ, आप जब भी अपना बैंक अकाउंट आप ऐड करेंगे तो उसी नंबर से आपका मोबाइल डाटा ऑन होना चाहिए और वही नंबर आपका सिम कार्ड उसी फ़ोन में होना चाहिए जिसमें आप जिसमें आप अपना गूगल पे आप ऐप यूज करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं रीट्राई का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ पर फिर से रीट्राई करना होगा। इसके बाद आपका बहुत ही आसानी से गूगल पे में बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं आपका गूगल पे में बैंक अकाउंट कुछ इस तरह ऐड हो जाएगा। तो, तो इस तरह बहुत ही आसानी से आप अपना गूगल पे में आप अपना बैंक अकाउंट आप ऐड कर सकते हैं। I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं किसी और ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।